नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में कवर करेंगे संघ और उसका राज्य क्षेत्र, यानी हमारे देश में जो राज्य बनने की जो प्रथा है, मतलब कैसे राज्य बनाए जाते हैं, उससे रिलेटेड कौन से आर्टिकल हैं, उन सब चीज़ों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ ये सेवन्थ वीडियो है, इससे पिछली जो वीडियोस हैं, सिक्स सिक्स जो वीडियोस हैं वो आप लोग एक प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है तो वहां से आप देख सकते हैं। साथ ही साथ इनकी जो पीडीएफ है वो भी प्रोवाइड करवाई जा रही है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो वहां पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं इन सातों वीडियोस की पीडीएफ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, बोला गया है कि भारत जो है वो राज्यों का संघ है, जिसमें सम अरे अट्ठाईस राज्य हैं, अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। अट्ठाईस राज्य हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। अट्ठाईस कैसे हो गए? आपको पता है कि पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को जम्मू कश्मीर से राज्य का दर्जा छीन लिया गया और उसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था विद लेजिस्लेचर, यानी विधानसभा का भी वहां पर प्रबंध किया गया है। अभी परिसीमन हुआ है, अभी फिलहाल उसके बारे में मैंने न्यूज कवर की है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं अपने। देखिए, तीन चार आर्टिकल है अपने पास, आर्टिकल वन, आर्टिकल टू, आर्टिकल थ्री और आर्टिकल फोर। यहां पर आपके सामने तीन है। तो पहला आर्टिकल क्या कहता है कि पहले आर्टिकल में बोला गया है कि भारत यानी इंडिया राज्यों का संघ है। संघ मतलब कि उनसे मिलकर बना हुआ है। अब इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि ये अगर राज्य भारत में मिले हैं तो उनको ये हक हो गया है कि वो राज्य जो है वो भारत से अलग हो जाएंगे। नहीं नहीं नहीं, उनको मिलने का मतलब आने का अधिकार था। भैया आइए आप, जब आपको पता है माउंटबेटन योजना थी तब कहा गया था कि देखिए जिस राज्य या फिर होता है ना कि उस वक्त प्रिंसली स्टेट थे कि जिसको भारत में मिलना है या जिसको पाकिस्तान में मिलना है वो अपनी मर्जी से मिल सकते हैं, क्योंकि हम तो देश छोड़ के जा रहे हैं, ऐसा ब्रिटिश वालों ने बोला था। और कहा था कि अगर जिनको किसी में नहीं मिलना है तो खुद का अपना देश बना लो। उस वक्त वीपी मेनन जी और सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, इन्होंने बड़ी मुस्तैदी से काम किया था और इस प्रोपोगंडा को मतलब फैलने नहीं दिया था। जिस कारण क्या हुआ था कि भारत के जितने भी जो राज्य थे उन्होंने या फिर उस वक्त जो प्रिंसली स्टेट थे उन्होंने भारत में मिलने का फैसला कर लिया था। लेकिन साथ ही साथ उनसे यह भी बात बोली गई थी आपको आने की एंट्री है, बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है। क्लियर यहाँ पे तो इस चीज से समझना। और इसमें बोला गया कि राज्य और उसके राज्य क्षेत्र वे होंगे जो पहली अनुसूची में विनिर्दिष्ट होंगे, मतलब जो पहली अनुसूची में बताया गया होगा। आपको मैंने ये अनुसूची यानी बारह अनुसूची हैं, ये भी मैंने कवर करा दी है। पहले स्टार्टिंग में आठ थी, बाद में चार और जोड़ी गई हैं। इन सब चीजों को हमने बहुत अच्छे से देखा भी है। क्लियर। भारत के राज्य क्षेत्रों में अर्जित किए गए अन्य राज्य क्षेत्र समाविष्ट होंगे। तो ये हो गया अपने सामने पहला आर्टिकल, जिसके अंदर ये बात बोली गई है कि भारत यानी अर्थात इंडिया जो है वो राज्यों का एक संघ होगा। क्वेश्चन पूछा जाता है इससे रिलेटेड। तो अब आते हैं सेकंड और थर्ड के ऊपर। काफी बार बच्चों को इस चीज में कंफ्यूजन रहती है कि देखिए आर्टिकल सेकंड में बोला गया कि भारत की संसद की विधि द्वारा यानी अब कानून के द्वारा ऐसे निबंधनों और शर्तों पर जो वो ठीक समझे संघ में यानी भारत के अंदर नए राज्यों का प्रवेश कर सकती है और उसकी स्थापना करने की उसके पास शक्ति प्रदान की गई है। अब यहां पर आर्टिकल थ्री बोले कि नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों की सीमाओं या नामों में परिवर्तन संसद विधि द्वारा कर सकती है। तो सर ये तो दोनों ही हैं, इनमें फर्क क्या है? भाई ऊपर वाले में भी तो हम नए राज्य बना रहे हैं, नीचे वाले में भी तो नए राज्यों का गठन हो रहा है, तो दोनों में फर्क क्या है? तो समझना जरा, आर्टिकल टू जो है वो ये कहता है कि आप अगर भारत के अंदर, देखिए मैं बना रहा हूं यहां पर अपने भारतीय प्यारे भारत का नक्शा, तो अगर भारत के अंदर कि भारत के अंदर यहां पर ये लिए, तो भारत के अंदर <laughs> अजीब सा बन गया, कोई ना थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज कर लेना। अब समझिए, अगर यहाँ भारत में ही कोई राज्य जो है उसको हमने दो हिस्सों में डिवाइड करना है तो आर्टिकल टू की तरह आर्टिकल टू से हम उसको ये कर सकते हैं। साथ ही साथ भारत के अंदर एक नया राज्य का भी गठन कर सकते हैं। एक और चीज है कि अगर बाहर से कोई राज्य को एंट्री दिलानी है, बाहर से अगर किसी राज्य को, किसी जगह को, उस वक्त तो राज्य नहीं होता, कोई क्षेत्र जो है हमने अर्जित कर लिया, अपने भारत ने उसके ऊपर अधिकार कर लिया, अगर उसको भारत में शामिल करना है, उसको राज्य का दर्जा देना है, तो वो किस तरीके से होगा? वो आर्टिकल टू से होगा। ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, लेकिन वो थ्री आर्टिकल थर्ड के अकॉर्डिंग नहीं हो सकता। हाँ, आर्टिकल थर्ड में भी हम क्या कर सकते हैं कि भारत में जो राज्य हैं या उनको जो राज्य हैं उनको दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, या दो राज्य हैं उनको आपस में मिलाकर एक राज्य बना सकते हैं। ये आर्टिकल थ्री की बात है। अब क्या है कि आर्टिकल टू जो है वो बस ये बोलता है कि आप राज्य को शामिल कर लीजिए या राज्य को डिवाइड कर दीजिए या दो राज्यों को मिलाकर एक राज्य बना लीजिए, Union टेरिटरी को राज्य बना लीजिए, तो ये आर्टिकल टू है। लेकिन आर्टिकल थ्री जो है वो और ज्यादा पावर प्रोवाइड करता है और ज्यादा फ्लेक्सिबल है। मतलब ये कि आप राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन करिए, आप उनके नाम में परिवर्तन करिए। Reorganisation of state, article three का मतलब मेन मोटिव क्या होता है? रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट, मतलब कि ऑर्गेनाइज करना स्टेट को दोबारा से, इस चीज के ऊपर यहां पर आर्टिकल थ्री में बात बोली गई है। अच्छा, इसलिए अगली वीडियो में हम कवर करेंगे कि देखिए जब भारत आजाद हुआ था उस वक्त बहुत ये हल्ला हुआ था कि जब कहा गया था कि राज्यों को पुनर्गठन किया जाना चाहिए भाषा के आधार पर, तो इसके ऊपर बहुत ज्यादा बहसबाजी भी हुई थी, लोगों ने अपनी जान भी कुर्बान करी थी, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जब हम अगली वीडियो में देखेंगे। तो ये शुरुआत कहां से होती है, तो आप यहां से समझेंगे ना कि आर्टिकल टू और आर्टिकल थ्री जो है यही जो है वो एक तरीके से राज्य का निर्माण करने के लिए शक्ति प्रोवाइड करते हैं पार्लियामेंट को। और आर्टिकल टू क्या कहते हैं? आर्टिकल टू कहता है कि अगर कोई कोई क्षेत्र राज्य के अंदर है, मतलब कि कोई क्षेत्र भारत के अंदर है, उसको राज्य का दर्जा दिया जा सकता है। अगर कोई क्षेत्र भारत के बाहर है उसको राज्य का क्षेत्र, राज्य का दर्जा दिया जा सकता है। किसके अकॉर्डिंग? आर्टिकल 2 के अकॉर्डिंग। अच्छा, आर्टिकल 3 क्या है? आर्टिकल 3 मोर फ्लेक्सिबल, मतलब कि और ज्यादा पावर समझ लो इसके अंदर, ये आर्टिकल 2 से ज्यादा और फ्लेक्सिबल है। भाई किसी राज्य को हमने बना लिया, उसकी सीमा के अंदर हमें कोई परिवर्तन करना है, उसके नाम के अंदर हमें कोई परिवर्तन करना है, इसके अंदर भी हम नए राज्य बना सकते हैं। तो अब यहां पर इसके द्वारा क्या कर सकते हैं, ये जो आर्टिकल 3 है पावर प्रोवाइड करता है पार्लियामेंट को। ये हो गया अपने सामने। अब थोड़ा सा मैं आप लोगों को यहाँ पर एक छोटी सी चीज समझाना चाहूंगा, एक सारी चीजें रफ कर देते हैं। अब समझिए, हमारे देश में जो पार्लियामेंट है, जो संसद है, वहां पर जब बिल इंट्रोड्यूस होता है, अभी देखिए अगर राज्य बनाना है, सपोज किसी उत्तर प्रदेश को समझिए, अगर उसको दो हिस्सों में डिवाइड करना है, अभी जैसे होता है ना कि एक और राज्य बना दिया जाए, उत्तर प्रदेश काफी बड़ा है तो यहाँ पर राज्य बनाने की एक और मांग होती है कि उससे अलग करके, या फिर फॉर एग्जाम्पल कि 2014 में जार क्या कहते हैं तेलंगाना बना था, तो ये सब बने कैसे, इसकी एक बार छोटी सी प्रक्रिया समझ लीजिए। देखिए एक अपने पास ना गवर्नमेंट बिल होता है और एक प्राइवेट बिल होता है। देखिए दो बिल इंट्रोड्यूस किए जाते हैं संसद के अकॉर्डिंग। अब गवर्नमेंट बिल का मतलब एक होता है गवर्नमेंट बिल, एक होता है प्राइवेट बिल, समझो। अब ये नहीं है कि गवर्नमेंट बिल जो है वो सिर्फ और सिर्फ जो वहां पर चुन के गए एमएलए एमपी हैं वो लेकर आएंगे, और प्राइवेट बिल आप जैसे मुझ जैसे जो लोग हैं वो जाकर संसद के बाहर कह देंगे देखो जी हम ना एक बिल लेके आए इसको पास करवाना है, तो ये नहीं होता। इस चीज को समझो जरा। गवर्नमेंट बिल क्या होता है? गवर्नमेंट बिल होता है, आपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सुना ना, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, ये जो बिल लेके आते हैं ना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, ये जो बिल लेके आते हैं यही होता है गवर्नमेंट बिल, यही होता है गवर्नमेंट बिल। अब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कौन होते हैं? आपको पता है कि लोकसभा, लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा में ये यहां पर जो चुन के गए हुए प्रतिनिधि होते हैं, यानी इनको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बोला जाता है। देखिए लोकसभा में जो चुनकर गया है उम्मीदवार उसको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बोला जाता है, जो राज्यसभा में भी है उनको भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ही बोला जाता है। अब यहां से जो है इनको चुनकर हमने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर डाल लिया कि भाई यहां से आ जाइए। अभी मैं बताऊंगा कि कितनी संख्या होनी चाहिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की। देखिए यहां से लोकसभा में से जो एमएलए गए थे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट गए थे, एमपी गए थे, तो उनको हमने ले लिया। राज्यसभा से भी हमने कुछ लोगों को ले लिया और इससे एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बना लिया, जो क्या है, जैसे कौन कौन से कार्यभार संभालेगी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, जैसे डिफेंस मिनिस्ट्री हो गई, एजुकेशन का हो गया, टेलीकॉम सेक्टर हो गया, रेलवे सेक्टर हो गया, एग्रीकल्चर सेक्टर हो गया। तो इन सब चीजों को संभालने के लिए मिनिस्ट्री बनाई जाती है। यही जो मिनिस्टर होते हैं वो कहां से आते हैं? लोकसभा से और राज्यसभा से। अब एक बात बोली गई है, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं ना वो पंद्रह परसेंट इन, मतलब कि इनकी जो संख्या है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की वो पंद्रह परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए जितनी लोकसभा की संख्या है। समझो जरा, जितनी लोकसभा की संख्या है उससे मतलब कि उसका 15% से ज्यादा यहाँ पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हो नहीं सकते। अप्रोक्सीमेट 70 से 80 की संख्या यहाँ पर चलती है, यानी 70 से 80 मिनिस्टर हमारे पास होते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में होते हैं। और जब ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बिल लेकर आते हैं उसकी उसी को गवर्नमेंट बिल कहा जाता है। अब प्राइवेट बिल किसके अलावा, प्राइवेट बिल किसको कहा जाता है? इन 70 या 80 जो काउंसिल मिनिस्टर्स में होते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में होते हैं, इनके अलावा कोई दूसरा एमएलए या वो एमएलए क्या सॉरी एमपी जो है वो बिल लेके आता है तो उसे प्राइवेट बिल कहा जाता है। क्लियर? अब प्राइवेट बिल के पास होने के चांसेस बिल्कुल ही मतलब खत्म होते हैं, जीरो होते हैं, लेकिन गवर्नमेंट बिल के पास होने के चांसेस बहुत होते हैं क्योंकि मिनिस्टर के द्वारा लाया जाता है। अब ये चीज होगी, अब मैंने आप लोगों को समझा दिया कि बिल आता कैसे है। अब ये बिल आता है तभी तो ये नए राज्य का निर्माण होता है। जैसे तेलंगाना था, तेलंगाना का अभी हाल फिलहाल में विवाद भी छिड़ा हुआ है। देखिए तेलंगाना जब बनना था तो बिल लाया गया, बिल लाया गया तो उसको इंट्रोड्यूस किया गया। वो बिल किसके द्वारा लाया गया था? वो गवर्नमेंट बिल था, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के द्वारा लाया गया था। अब एक चीज और बता देता हूं, देखिए ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, सी ओ एम लिखता हूं, ये काउंसिल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है। ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का प्रधान कौन होता है? पीएम होता है, प्रधानमंत्री जो है इसके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का प्रधान होता है। अब ये जो प्रधानमंत्री हैं ये इन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बिल लेकर आए, प्रधानमंत्री के पास गए, प्रधानमंत्री ने ये जो बिल है वो किसके पास लेके गए? वो लेके गए प्रेसिडेंट के पास, वो लेके गए प्रेसिडेंट के पास। अब ये जो प्रेसिडेंट हैं इनके पास क्या है, वो बिल आ गया जो यहाँ से एक नए राज्य के निर्माण करने के लिए जो बिल गया था वो कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर्स लेके आए थे। ये पीएम जो है इनको जो वो प्रेसिडेंट के पास लेके गए। अब प्रेसिडेंट जो है इस चीज को वो कहाँ लेके जाएंगे? भैया आप जिस राज्य का निर्माण करना चाह रहे हैं या जिस राज्य से रिलेटेड ये बिल होता है उस राज्य के विधानसभा में जाएगा, विधानसभा में जाएगा और विधानसभा में जाएगा, ठीक है। अब वहां विधान परिषद होगी तो विधान परिषद में, ये दोनों जगह जाएगा और वहां से पास होकर आएगा। अब वहां से पास भी नहीं हुआ ना, समझो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, क्या बोला मैंने, कैबिनेट कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर आपको समझ में आए, वो गवर्नमेंट बिल लेके आते हैं, वो गवर्नमेंट बिल कहाँ लेके जाते हैं? पीएम जो है वो प्रेसिडेंट के पास लेके जाते हैं, प्रेसिडेंट उस बिल को कहाँ लेके जाते हैं? वो विधानसभा में लेके जाते हैं, उस राज्य के पास जिस राज्य से रिलेटेड वो बिल होता है। क्लियर? और विधानसभा में लेके जाएंगे, अगर वहां एक ही विधानसभा हुई, अगर वहां दो सदन हुए जैसे लोकसभा होगी राज्यसभा होगी, वहां पर जैसे विधानसभा और विधान परिषद, तो वहां पर है ये जो बिल है वो दोनों में पास होना जरूरी है। अब अगर पास नहीं हुआ, एक तो पास हो गया तो कोई बड़ी बात नहीं, पास हो गया तो अच्छी बात है, नहीं हुआ ना तो दिक्कत क्या है, ये बिल जो है वापस प्रेसिडेंट के पास आएगा और इसका कोई मायने नहीं है भैया। मतलब कि क्या है, आपने बिल पास किया ना किया इससे कोई मतलब नहीं है, ये एक तरीके का प्रोटोकॉल था भाई, भेजना जरूरी था, आपको दिखा दिया, आप भले ही पास करो ना करो आपके यहाँ पर कोई राय मैटर नहीं करेगी। अब फिर जब ये बिल वापस आ जाता है तो ये प्रेसिडेंट साहब क्या करते हैं, इस बिल को फिर पार्लियामेंट में लेके जाते हैं। पार्लियामेंट में किसके पास, या भी भैया लोकसभा के पास लेके जाएंगे या फिर राज्यसभा के लेके राज्यसभा के पास लेके जाएंगे। ज्यादातर क्या होता है लोकसभा के पास ही लेके जाया जाता है क्योंकि यहाँ पर मेजोरिटी में होती है गवर्नमेंट, तो यहाँ से बिल आसानी से पास हो जाता है। फिर ये राज्यसभा में चला जाता है और राज्यसभा से पास हो जाता है, तो बिल मतलब कंप्लीट हो गया और एक नया राज्य बन गया। तो ये प्रोसेस होता है आर्टिकल 3 के द्वारा जो चीज़ें बनाई जाती हैं, मतलब कि जो राज्य बनाए जाते हैं, तो ये सब चीज़ें मैंने आप लोगों को समझाने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी। तो आपको समझ में आया आर्टिकल 1 क्या है, भारत यानी इंडिया राज्यों का एक संघ है। आर्टिकल 2 क्या है भाई, आर्टिकल 2 का मतलब है कि अगर कोई क्षेत्र भारत के अंदर ही है उसको राज्य बनाना है तो हम राज्य उसमें बना सकते हैं, या फिर भारत के बाहर का कोई क्षेत्र है उसको भारत में शामिल करके उसको राज्य का दर्जा देना है, वो आर्टिकल 2 के तहत दिया जाएगा। आर्टिकल 3 क्या करेगा, आर्टिकल 3 क्या करता है, इसमें भी नए राज्य बनाएंगे, लेकिन आर्टिकल 2 से और ज्यादा फ्लेक्सिबल है ये। फ्लेक्सिबल कैसे कि राज्यों की सीमा के अंदर निर्माण करना हो, मतलब कि सीमाओं में अगर परिवर्तन करना हो, उनके नाम में परिवर्तन करना हो, तो ये शक्ति जो है वो पार्लियामेंट को प्रोवाइड करता है। अब हमने ये चीजें देख ली हैं, गवर्नमेंट बिल देखा हमने, प्राइवेट बिल देखा हमने, संख्या देखी, कैसे पास होता है, ये सब चीजें हमने यहाँ देख ली। अब बात करते हैं हमने सर ये जो चीजें होती है ना, इसके अंदर आपने आर्टिकल 1, आर्टिकल 2, आर्टिकल 3 समझा। एक आर्टिकल 4 भी होता है यहाँ पर, एक आर्टिकल 4 भी होता है। आर्टिकल 4 में क्या होता है कि आप जो ये कर रहे हो ना, आपने ये बात बोल दी इसके अंदर राज्य बना सकते हैं, फ्लेक्सिबल होती है, ये करने की जो शक्ति है वो आर्टिकल 4 प्रोवाइड करता है। क्लियर? यहाँ पे इनके अंदर जो बातें बोली गई हैं ये तो आपने बोल दी ना, लेकिन इसको करने की पावर कौन देता है, इसको करने की पावर आर्टिकल 4 देता है। तो ये हुआ अब हमारे सामने संघ और उसके राज्य क्षेत्र। उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होंगी। समझ में आ गई हैं तो भाई लाइक कर सकते हो, समझा सकते हो मुझे भी कि आपको समझ में आ गई हैं। अब यहाँ पर आपको ये थोड़ा बहुत याद कर लेना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि संघ एवं राज्य क्षेत्र, ये देखिए 1 से लेकर 4 तक हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब इसके बाद नागरिकता को हम करेंगे 5 से लेकर 11 तक। मौलिक अधिकार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चलने वाले हैं 12 से लेकर 35 तक। नीति निर्देशक तत्व, भाई देखिए मौलिक अधिकार कहाँ से लिए थे, यूएसए से। अब ये जो मौलिक नीति निर्देशक तत्व है, नीति निर्देशक तत्व हमने कहाँ से लिए थे, आयरलैंड से थे। डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट, जो मतलब कि एक राज्य के सिद्धांत होते हैं कि उसको अपने अपने राज्य के अंदर लोगों का कल्याण कैसे करना है, तो ये सब बातें कहाँ से लिखी गई हैं, 36 से लेकर 51 आर्टिकल तक। अब यहाँ पर मूल कर्तव्य जो हमने रूस से लिए हैं, तो मूल कर्तव्य आर्टिकल 51 के ए में है। संघ ये हो गया हमारे लिए, हमारे लिए 52 से लेके इक्यावन, एक सौ इक्यावन तक। राज्य 152 से लेके 237 तक। अच्छा ये हो गया सातवां जो पार्ट है, जैसे कि पार्ट है ये सामने हमारे सामने पहली अनुसूची के भाग ख के राज्य 238 आर्टिकल निरस्त खाली है एक तरीके से। अब आप बात करें एट्थ में, एट्थ में क्या है, संघ और राज्य क्षेत्र 239 से लेके 242 तक। पंचायत होगी 243, 243 क से लेके ण तक। ये इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर नगर पालिकाएं, सहकारी समितियां, ये सब आ जाती हैं और सारे का सारे 243 के अंदर ही खत्म हो रहा है यहाँ पर। अच्छा, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति ये 244 और 244 के क में आ जाते हैं। फिर संघ और राज्य के बीच के संबंध कैसा होना चाहिए, ये कनाडा से लिया गया है, 245 से लेकर 263 तक के आर्टिकल आ जाते हैं यहाँ पर। ये सब चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि क्या होता है कि टॉपिक जब आप समझें आपको समझ में आना चाहिए कि अरे ये वाली चीज़ यहाँ तक चलने वाली है, आपको वो चीज़ फिंगर टिप्स पे याद होंगी तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी चीज़ों को समझने में। अच्छा, ट्वेल्थ में क्या है, वित्त, संपत्ति, संविदाएं और वाद, ये क्या है, आर्टिकल 264 से लेके 300 कै तक है। अच्छा, आपको पता है 300 कै के अंदर क्या है, जो आर्टिकल हमारे हमारे पास कभी होता ना कि सात हमारे पास मूल अधिकार हुआ करते थे, सातवां अभी छह हो गए हैं, सातवां कौन सा होता था? एक तरीके से संपत्ति का अधिकार। वो संपत्ति का अधिकार कानून का अधिकार बना दिया गया एक तरीके से, वो 300 के कै में है, ये ये ध्यान रखना। भारत के राज्य क्षेत्र, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य एवं सगाम, समागम, समागम क्या हो गया यहाँ पर 301 से लेकर 307 तक। संघ एवं राज्यों के अधीन सेवाएं जो होती हैं 308 से लेकर 323 तक आती हैं। अधिकरणन ये जो 323 क से लेकर 323 ख तक आती हैं। निर्वाचन बहुत इंपॉर्टेंट है 324 से लेकर 329 तक। कुछ वर्गों के संबंध में विषय उपबंध ये 330 से लेकर 342 तक। राजभाषा 343 से लेकर 351 तक। और आपात उपसम, अप, आपात उपबंध ये 352 से लेकर 360 तक। प्रकरण ये कहाँ तक आता है? 361 से लेकर तीन सौ सतासठ तक। अच्छा, संविधान संशोधन, संविधान संशोधन क्या हो गया? 368 आर्टिकल हो गया, दक्षिण अफ्रीका से हमने लिया है ये। अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध तीन सौ उनहत्तर से लेकर तीन सौ बानवे तक। संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन, ये आर्टिकल तीन सौ तिरानवे से लेकर तीन सौ पचानवे तक। तो ये हो गया हमारे सामने 22 पार्ट हो गए, जिसके अंदर हमने एक तरीके से ऊपरी तौर पे, सुपरफ्लुअस तौर पे हमने आर्टिकल को देख लिया कि कौन कौन से आर्टिकल किसके अंदर आने वाले हैं। और जब हम इन आर्टिकल को करेंगे तो आपको पता चलेगा कि यार ये वाला पार्ट कर रहे हैं और इस पार्ट में हम यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो है आर्टिकल चलने वाले हैं। तो एक क्लियरिटी रहती है वहाँ पे, समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। उम्मीद है कि आप लोगों को आज का ये वीडियो बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। आ गया होगा तो कैसे मुझे बताएं भाई, लाइक करके, और भाई ज़्यादा ही पसंद आया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर दीजिए वीडियो को एज वेल एज चैनल को। और एक बार फिर से देखिए पीडीएफ जो वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। सारी की सारी वीडियोज़ जो वो पीडीएफ है जो वहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाई जा रही है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for.